English grammar gap filling part third. ये video स्पेशली उन लोगों के लिए है जिनको लगता है कि उन, उनकी इंग्लिश बेसिक बहुत वीक है। वैसे class tenth part A question number five है gap filling fill in the blanks. Part third है part first and second completed before. आइए सबसे आसान तरीके से सॉल्व करते हैं। पहला क्वेश्चन है ऑप्शंस का our tongue. The first question is here, our tongue. अब इसमें ए दिया है, चार में से कौन सा ऑप्शन सही है? Our tongue पॉजिटिव दिया है, पॉजिटिव सिंगुलर होता है, पॉजिटिव के साथ हम सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब या मेन वर्ब का यूज करते हैं। तो इसमें जो do word है वो अपने आप do helping verb हट जाती है। और यहाँ पर इस पैसेज को देखने के बाद अब तक आपको क्लियर हो गया है कि ये पैसेज प्रेजेंट में है, तो हैड डन भी अपने आप रिमूव हो जाता है। और अगर नहीं क्लियर समझ में आता तो एक बार video के पैसेज को जरूर रीड कर लीजिए। हालांकि आप गेस कर सकते हैं तो need not to read and understand this type of passage, you have to solve it directly, जैसे कि मैं अभी कर रहा हूं। अब is doing, our tongue is doing a lot of things, कर हमारी टंग is doing कर रहा है अ लॉट ऑफ थिंग, कई चीज़ें कर रही है, नहीं हमारी टंग कई काम करती है। अगर आप टेंस का नॉलेज है, जानकारी है, तो आप इस चीज़ को समझ सकते हैं। तो is doing भी अपने आप रिमूव हो जाता है। आपका ये जो ऑप्शन ए का क्वेश्चन ए का ऑप्शन थर्ड सही है, यानी यहाँ पर डज होगा। Our tongue does a lot of things, हमारी टंग कई काम करती है। तो डज एक हेल्पिंग वर्ब के रूप में यूज हुआ है, डज एक मेन वर्ब के रूप में भी यहाँ हुआ है। बाकी ये डज के अलावा तीनों वर्ब में ऐसी क्वालिटी नहीं है। Do में तो ऐसी क्वालिटी है, लेकिन our टंग के साथ हम डज यूज करते हैं। क्यों our टंग के साथ हम डज यूज करते हैं? क्योंकि our टंग जो है पॉजिटिव है और पॉजिटिव सिंगुलर होता है। ये सभी बेसिक रूल है। अगर आपको पता है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं पता तो ऐसे वीडियोस को ध्यान से देखिए और सुनिए। Our next question is following here and the next question is, देखिए चार ऑप्शन दिया है, लेस लिटिल फ्यू लेसर, और इनमें सबको बहुत ज़्यादा डाउट होता है।
Less, lesser, few, a few, the few, little, a little, the little, बहुत ज़्यादा कंफ्यूज। लेकिन इस ऑप्शन को किस बेहतरीन तरीके से सॉल्व किया जाएगा ये देखने वाली बात होगी। तो ये ऑप्शन आपने देख लिया है। अब हमारा अगला ऑप्शन क्या कह रहा है, द बम्स दिया हुआ है, on it called taste buds can differentiate. कोई बात नहीं, आगे पढ़ने की जरूरत ही नहीं, मीनिंग निकालने की जरूरत ही नहीं है, पैसेज को पढ़ने की ही जरूरत नहीं है, हमें तो रूल के अकॉर्डिंग चलना है और रूल भी नहीं पता तो इस video को देखना है। तो द के साथ हमें उन चार ऑप्शन में से लेस, लिटिल, फ्यू, लेसर का यूज करना है। तो आपका ये जो द वर्ड दिया हुआ है, द वर्ड यहाँ पर दिया हुआ है, इसके साथ क्या यूज हो सकता है? द के साथ द लेस यूज होगा, द लिटिल, द फ्यू या द लेसर। आपकी सिंपल जानकारी के लिए, जनरल जानकारी के लिए मैं आपको ये बता दूं कि द लेस नहीं होता है, द लेसर भी नहीं होता है। अब बचता है द लिटिल और द फ्यू। द फ्यू भी होता है, द लिटिल भी होता है। लेकिन क्या आपको पता है द फ्यू का इस्तेमाल किया जाता है नॉट मेनी के लिए, जबकि वहाँ द के बाद गैप और बम्प्स दिया हुआ है। Don't understand this word in a ill way, bumps गलत तरीके से नहीं समझेंगे आप। बम्प्स जो छोटे-छोटे कण होते हैं जीभ के ऊपर, जीभ के ऊपर जो थोड़े-थोड़े कण जैसे होते हैं जिन्हें हम स्वाद कणिकाएँ कहते हैं, उसी को बम्प्स यहाँ पर कहा गया है, जो टंग पर हमारे जीभ के सरफेस के ऊपर निकला होता है। तो द फ्यू अगर हम लगा देते हैं तो भी गलत हो जाएगा, क्योंकि द फ्यू का इस्तेमाल होता है नॉट मेनी, यहाँ पर नेगेटिव सेंस ले जा रहा है, जबकि क्लियरली आपको पता है कि ये जो द फ्यू है, ये वर्ड द, और यहाँ पर बी ऑप्शन में जो बम दिया हुआ, बम्स दिया हुआ है, उसमें द फ्यू नहीं लिख सकते, क्योंकि नॉट मेनी नेगेटिव सेंस ले जा रहा है, नेगेटिव सेंस नहीं है, ये पॉजिटिव सेंस में है। पैसेज को पढ़ने पर क्लियरली समझ में आता है। तो फिर क्या करें, फिर हम यही करें कि आपके ये सारे ऑप्शंस जो पहले मैंने डिस्कस करके बता दिए गलत है, सिर्फ यही द लिटिल ही होगा, क्योंकि द लिटिल का मतलब होता है स्मॉल बट सिग्निफिकेंट्स, छोटे लेकिन महत्वपूर्ण, और यही मीनिंग इसमें सेट होती है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, द लिटिल बम्प्स, यानी छोटे लेकिन महत्वपूर्ण bumps on it called taste, जिसे का टेस्ट कहा जाता है, जो जीभ के ऊपर छोटे छोटे होते हैं लेकिन कितने महत्वपूर्ण होते हैं, तो द लिटिल होगा। Now we will discuss option number C. Option number C क्या कह रहा है, differentiate between salty food and sweety food, the tongue. अब द टंग सब्जेक्ट है, हमें एक हेल्पिंग वर्ब या मेन वर्ब चाहिए यहाँ पर, दो में से कोई भी एक या दोनों चाहिए। अब द टंग की मदद करता है इन च्यूइंग, चबाने में, द फूड को, by moving to where our teeth can bite it. अब मैंने कहा है कि हमें मीनिंग नहीं जानना है और मैं ही मीनिंग बता रहा हूँ, लेकिन ऐसा नहीं है।
सिर्फ आपको समझाने के लिए, आप थोड़ा सा समझ जाएंगे तो अगली बार से आप खुद ही सॉल्व कर लेंगे डायरेक्टली। वैसे है बहुत सिंपल ये पैसेज, इस पैसेज में ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन जैसे कि स्टार्टिंग कहा है कि जिनकी बेसिक वीक है ये स्पेशली उनके लिए। आखिर 3 नंबर की सवाल है ten, class 10 English grammar in board CBSE board exam में। तो आइए फिर से सॉल्व करते हैं। आ, option number C the tongue. The tongue के साथ द टंग आपका यहाँ दिया हुआ है, ये इसको देख लीजिए क्योंकि अभी सीन बदलने वाली है तो आपको क्लियरली समझ में आ जाए। द टंग ऑप्शन दिया in chewing the food by moving. तो आइए अब आपके ऑप्शंस यहाँ पर सी के दिए। द टंग इज हेल्पिंग होगा, यानी जो जीभ है हमारी मदद कर रही है चबाने में, कर रही है किसी चीज़ को चीविंग करने में नहीं, करती है, कोई कंटिन्यूअस वाली यहाँ बात इंडिकेट नहीं कर-, किया जा रहा है। तो हमारी जो टंग है वो हेल्प करती है, किसमें हेल्प करती है, चीविंग करने में, तो इज हेल्पिंग हट गया। ये प्रेजेंट इंडिकेट करता है तो हैज़ हेल्प भी हो सकता है, लेकिन कर हमारी जीभ चीविंग करने में मदद कर चुकी है, ऐसी फीलिंग नहीं आ रही, करती है, तो फ्यूचर तो होगा नहीं क्योंकि प्रेजेंट इंडिकेट कर रहा है, तो इस तरह से विल बी, आ, भी अपने आप से, आ, रिमूव हो जाएगा। तो ये हमारा जो ऑप्शन है वो हेल्प्स है, यहाँ पे द टंग हेल्प्स चीविंग ये होगा। एक बार फिर से देखते हैं, पहले में है अवर टंग डज, यहाँ पर होगा आपका does, D O E S does. दूसरे में है द टंग क्या होगा, नहीं बी नंबर है द है यहाँ पर और यहाँ पर लिटिल होगा, लिटिल सेकंड में, और थर्ड में होगा हेल्प्स, हेल्प्स। इस तरह से ये सॉल्व होगा। माय डियर फ्रेंड्स, स्टूडेंट्स, आपको ये video निश्चित तौर से समझ में आई होगी और ये video question number 5 last video है। Thank you so much.